आज मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ ड्रग हमारी नई लिगनोकें के स्टक्चर और सिंथेसिस के बारे में स्टक्चर जो बेजिक हमने बताया है एसे आपको मेमरेस कर लेना है और ये अगर आएगा तो आपको सिंथेसिस बहुत इजी लिया जाएगा इसके अंतर आपको ये जो मेन स्टक्चर अगर आपको आजाता है तो उसके बाद आपको उसके Synthesis के लिए एक कट यहां से लगाना पड़ेगा स्टक्चर के अंदर दूसरा कट यहां से और ये स्टक्चर को अलग-अलग लिएजिए देख सकते हैं, मैंने तीरों को अलग अलग लिग दिया है, अब जो कुछ भी यहां पे जो बागी बचा है, तो कि इसके साथ connection, यहां से connection, यह सब बागी है, तो इसको मैं hydrogen दे देता हूँ, इसको दोनों साइग, chlorine, chlorine दे दिया, और पहले वाले को भी मैं hydrogen दे दिया, यह लेट टू बन गया, दो को hydrogen, बीच वाले को chlorine, इतना दे दिया, तो यह हमारे तीन basic पार्ट बन गया है, बस इन तीनों को joint करना है, एक साथ तो तीनों joint नहीं होगे, तो पहले यह दो को joint करते हैं, 1, 2, वो obviously आपको पता चल जाएगा कि HCl रिमूव हो जाएगा, तो तब हमारा में जाएगा structure basic यह वाला, that is CH3, CH3 and CO, CH2 और यह CL और बाकी का यह structures के साथ combine करेंगे, अब हम, plus 30 वाला, तो यानि इसका hydrogen, इसका chlorine निकल जाएगा, दिखा देता हूँ, complete click के, C2H5, यह दोनों को combine करोगे, फिट से HCl जाएगा, और हमारा basic structure बन जाएगा, यह, final, ligno, K, CH3, CH3, LH, CO, CH2, C2H5, तो यह बन गया है हमारा ligno-kane base बना है, यह क्या बना है, ligno-kane base और यह soluble नहीं होगा, unstable होगा, इसलिए इसकी HCl के साथ reaction लिये जाती है, और इसका salt में convert करते हैं, तो यह बन जाएगा, ligno-kane, hydrochloride, यह हो गए आपका complete structure and synthesis of ligno-kane, I hope friends, अच्छा लगे, तो subscribe कीचे, और share कीचे, Thank you.